चलो देखिए ऊपर। ठीक है सर, मैं देख लेता हूँ।
जिसने ना ये अपना बिजली का काम किया हो या प्लम्बर वगैरह का, वो एक बार यानी कि वो वो बता देंगे, वो सारा बता देना।
मुझे बहुत सारे लोगों ने पूछा कि जिस फ्लैट में, जिस apartment में मैं खुद पर्सनली रहता हूँ, मैं उसको थोड़ा दिखाऊँ। तो ये वाला फ्लैट है, इसमें मैं रहता हूँ। इसमें मैंने ये किसी और builder से लिया था और ये जो apartment है ये रॉ लिया था, जैसे कि आप video में देख रहे हो।
ये मेन एंट्रेंस है, ये किचन,
तो इसमें कंस्ट्रक्शन तो पूरी हो रखी थी और विंडोज़ और door frames लगे हुए थे। उसके अलावा bathroom की टाइल्स और फ्लोर टाइल्स हो रखी थी और साथ ही इन्होंने बहुत ही अजीब से <laughs> तरीके से ये फॉल सीलिंग कराई थी, जो मैंने बाद में थोड़ा ठीक कराया है।
ये इसका bathroom, किचन में वो रखता है। ये डाइनिंग ड्राइंग रूम, ये स्टोर रूम है, पीछे है।
तो ये सारी चीज़ें हो रखी थी। बाकी जो काम है, जितने भी विंडोज़ लगे थे, डोर्स लगे थे और बाकी जितना भी पेंट वगैरह का काम है वो मैंने खुद करवाया था।
ये एक बेडरूम, इसमें ये एक bathroom आ गया, ये अलमारी की जगह,
आज सुबह के टाइम वॉइस ओवर कर रहा हूँ तो थोड़ा सा गला ख़राब हो रखा है।
क्या कहते हैं, फॉल सीलिंग ये पीछे की बालकनी, यहाँ पे वो लग जाएगा,
तो ये ऐसे पीछे का व्यू है। अभी पीछे फ्लैट्स बन जाएंगे, अभी तक तो बने नहीं है पर आने वाले टाइम में ज़रूर बनेंगे।
जाला सा जो होता है।
यहाँ पे हमने ग्रिल लगा ली थी और ये पीछे का बेडरूम है एक, और ये इसके साथ का bathroom है।
ये दूसरा बाथरूम, एक रूम, थर्ड रूम, ये इसका bathroom, इसमें तो फॉल सीलिंग वगैरह रखी है।
आपने दूसरी साइड में भी अभी देखा था। ये फॉल सीलिंग वगैरह हो रखी है, बहुत ही बेसिक सी है वो।
ये हमारा ड्राइंग रूम और वो
सामने किचन है, मेन एंट्रेंस है और ऊपर के फ्लोर्स पे जाने की स्टेयर्स हैं।
ये है घर, ये ऊपर जाने का।
ये जो भी आपने ऊपर देखा था ना, वो मैंने तुड़वा दिया था फॉल सीलिंग का, क्योंकि वो डिज़ाइन ठीक नहीं था और वो अनइवन था। ये ऐसे हमने मेटल की, लोहे की ग्रिल लगवा ली थी एंड ये सामने जो जगह थी वहाँ पे वार्डरोब्स। जब मैंने ये घर लिया था उस टाइम तो आसपास कुछ बना भी नहीं होता ज़्यादा एंड लोग भी नहीं थे, मेरी building में भी नहीं थे, ऊपर वाले घर भी खाली थे। तो उस टाइम कुछ इस तरह का व्यू था। एंड जो आपने अभी ग्रिल्स देखी खिड़कियों में, वो भी मैंने लगवाई है। ये लेफ़्ट साइड में जो टाइल्स हैं ये मैंने करवाया, डोर्स वगैरह सब कुछ मैंने करवाया। बचपन से वाइट डोर्स देखे थे तो मैंने डोर्स भी जो हैं वो आगे वाइट ही रखवाए हैं, जैसे आप देख रहे हो सामने पड़े हुए हैं। तो but I don't know why कि जब हम आर्मी के घरों में रहते थे और वहाँ पे जो वाइट डोर्स थे वो हमेशा वाइट ही रहते थे, बट ये करवाए हैं पता नहीं पेंटर को समझ नहीं आया या क्या है, ह्यूमिडिटी की वजह से, तो इतनी वो वाइट नहीं रहे, वो आज के टाइम में थोड़े से येलोइश हो गए हैं, बट इतने भी नहीं कि बुरे लगने लगे, बट हो ज़रूर गए हैं।
बाकी ये सारी जो भी टाइल्स है, आपने मेरे एक वीडियो में देखा होगा कि ये सब कुछ डैमेज हो गया था बिकॉज़ ऑफ लाइक मैं क्लियरली बोलता हूँ चीटिंग एंड फ्रॉड और whatever you want to say, बुरे घटिया टाइप के काम जो बिल्डर्स करते हैं ना, उसकी वजह से नीचे सारी टाइल्स टूट गई थी एंड उसकी वजह से मुझे सारी रिमूव करा के दोबारा से काम करवाना पड़ा। तो बस ये पता लगा कि टाइल्स वगैरह का काम जो है ना <laughs> वो लाइट कलर का ही ठीक है, डार्क नहीं कराना चाहिए। डार्क इतना अच्छा नहीं लगता और क्लीन करने में भी प्रॉब्लम होती है। ये जो आपने भी झूला देखा था ये किसी का है, तो उनका बेबी था तो उसके लिए ये यहाँ आया था झूला पॉलिश होने के लिए, क्योंकि अभी इसके बाद में जो लकड़ी का काम किया था, जो बाहर के मेन डोर्स वगैरह हैं, तो उसमें पॉलिश यूज़ हुई थी, तो उसने कहा कि इसको भी आप कर दो। तो अभी ये फिनिश लुक है, जो पेंट हो गया है सारा कुछ, तो ये आप मैं आप, आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ। ये वॉशरूम अब आप देख पा रहे हो जिसमें लाइट टाइल्स हैं। अभी जो है ये टाइल्स ऐसी नहीं है, ये रिमूव करके दोबारा कराई गई, बट जो है इस जगह के ऊपर हमारी जो है वार्डरोब्स बनी थी एंड ये वाइट पेंट जो प्राइमर और सब है वो होके तैयार हो गए डोर्स। बाद में इनमें वाइट पेंट भी हुआ। ये जो है ये मेन डोर का लुक है, इस पे इस तरह की ब्राउन और वुड वाली पॉलिश हुई है। आजकल डोर्स प्रॉपर वुड के तो है नहीं इंडिया में एटलीस्ट। एंड ये जो है टीक वुड लगाई गई इस पर और इस पर पॉलिश किया गया ताकि ये थोड़ा सा अच्छा और लुक दे। और ये जब घर से बाहर जाते हैं उस टाइम का व्यू था, बट अब सामने अपार्टमेंट्स बन गए हैं। ये राइट साइड में दूसरा apartment है जो अभी भी फॉर सेल है। और ये वाइट पेंट के साथ में हमारे डोर्स तैयार हो गए। और अब देखो कितना सारा गंद हो जाता है, बट ये तो प्रोसेस ही है वर्किंग का, तो ऐसे ही चलेगा। और ये वाइट डोर्स रेडी हो गए हैं जो मैंने और डिज़ाइन फाइनल किया था वो वाले हैं ये, उसमें से ग्रूविंग हो रखी है। बट ये थोड़ा सा लंबे डोर्स हैं यहाँ पे इस वाले apartment में, तो इस वजह से थोड़ा सा ऊपर नीचे का डिज़ाइन जो है बॉर्डर जिसे कह सकते हो आप, वो थोड़ा बड़ा है। बाकी ये इस तरह के ट्रेडिशनल डिज़ाइन जो होते हैं डोर्स में, ये मुझे बड़े पसंद हैं। मतलब कि एक ऑथेंटिक सा, मतलब पता नहीं, आई डोंट लव वाई, आ, मुझे ये लुक अच्छा लगता है। लोग ज़्यादातर प्लेन या उसके ऊपर माइका वगैरह लगवा लेते हैं या सिंपली पॉलिश। इस जगह पे टीवी लगा था, लगा है सॉरी। तो मेन हमने टीवी सिर्फ जो है ना वो लिविंग रूम में ही लगाया है और बाहर मतलब किसी और रूम में नहीं लगाया। इस वाली वॉल पे काफ़ी सारी आ, सीलन हो गई थी क्योंकि साथ वाले घर से पानी आ गया था, तो हमने इसे हेलोजन लाइट्स लगा के उसको सुखाने की कोशिश की। ये सारे विंडोज़ और जो भी वार्डरोब्स और कबर्ड्स हैं, चाहे बेडरूम के है चाहे किचन वगैरह का, ये सारा सामान बन चुका है। और ये if I am not wrong Karnal का एक कारपेंटर है, उनकी टीम ने ये बनाया था। तो मुझे ऐसे मैंने पिंटरेस्ट पे देखा था वाइट और ऐसे वुड फिनिश में वार्डरोब्स वगैरह, तो ये मुझे काफ़ी अच्छे लगे, तो वही हमने बनवाया। बट अगर मैं नेक्स्ट टाइम अपना घर बनवाऊँगा तो मैं इस तरह का नहीं करवाऊँगा। I go for some modular और समथिंग लाइक that. अच्छे ज़रूर लगते हैं बट थोड़ा और ट्रेंडी लगता है, मॉडर्न। और एक ये पार्टीशन बनवाया था मेन डोर के लिए, क्योंकि मेन डोर से एंटर करते ही सामने नज़र आता था, तो उसके लिए। बाकी ये इस तरह से वार्डरोब्स तैयार हो रहे हैं, अंदर माइका लगा हुआ है, क्लीन करना इजी हो जाता है पेंट की जगह पे ये। तो ये सारा काम हो गया है, दोनों बेडरूम्स का है। बाहर वाला जो बेडरूम है उसमें छोटी अलमीरा थी और ये मेन अलमीरा है। ये मम्मी के रूम का है, इसमें इस तरह से टांगने वाले ज़्यादा हैं और रखने वाले कम हैं। सोचा था कि उस तरह से ज़्यादा <laughs> काम आएगा, बट कि मम्मी जो है जितने सूट्स वगैरह वो टांगेंगे ज़्यादा, बट वो टांग कम रहे हैं और रख ज़्यादा रहे हैं, तो थोड़ा सा वो रह गया। चलो मतलब अपनी तरफ से तो पूरा किया। और ये मेरे बेडरूम का है, टांगने वाला भी है, नीचे रखने वाला भी है, साइड में जो है शर्ट्स और सब रखने के लिए। और ऊपर एक सिंपल सी एक अलमीरा बना दी थी, मतलब एक खाना सा बना दिया था जिसके अंदर सामान वैसे जैसे भी कोई भी फालतू सामान है स्टोर करने के लिए, चाहे कोई बॉक्सेस हैं छोटे या कुछ, तो वो ऊपर रख सकते हैं। तो काफ़ी स्पेस रहा इसमें। एंड ये अब सब चीज़ें जो इसके पल्ले हैं वो लग गए। और इस तरह से दूसरे रूम में भी ये लुक मतलब इसका आया है, माइका का जो डिज़ाइन बनाया था उसका वो सारा इस तरह से आया है। मुझे वाइट कलर ज़्यादा पसंद है और बहुत वीडियोस देखे उससे पता लगा कि वाइट ही ठीक है, क्लीनिंग करने के लिए भी और वैसे भी ब्राइट लगने के लिए भी और स्पेशियस लगने के लिए भी। उधर वो पीछे आप देख रहे हो किचन का काम भी हो रहा है।
अभी मैं आपको दिखाता हूँ। और इस जगह पे ना मिरर लगाया है और छोटा सा इस तरह से बना दिया बैठने के लिए भी, ताकि कुछ भी तैयार होना है कुछ उसके लिए। बाकी वार्डरोब्स में इस तरह से ड्रॉर्स भी रखाए हैं। ड्रॉर्स जो हैं वो बहुत ज़रूरी हैं, ईजी हो जाता है हर काम। इसमें ऐसे ये ऊपर जो स्ट्रिप्स हैं रॉ वुड की बड़ी अच्छी लगी। ये ब्लैक की जगह अगर कुछ और होता तो शायद अच्छा लगता, तो अभी इसका कुछ किया नहीं। और ये अब किचन का काम चल रहा है। मैंने इसे यू शेप वाली बनवाई ताकि उसमें सामान और रखा जा सके। और ये मेरे रूम की जो है वार्डरोब इस तरह की बनी है। थ्री डोर्स बने इसमें, एक साइड में दो और एक साइड में एक। और ये किचन का लुक है। किचन में इस तरह से ऊपर कबर्ड्स रखवाई हैं जिसमें ऐसे ग्रीन वाला ग्लास लगाया है, क्या बोलते हैं इसको, जो भी है इस तरह से है। और ब्लैक इसमें हमने हैंडल्स वगैरह लगाए हैं। अभी यहाँ पे ये सारा किचन की बाकी जो कबर्ड्स हैं वो रेडी हो गई हैं। और ये अगले दिन का शॉट है। और इस तरह से यहाँ इस तरह राइट साइड में हमने जितने भी इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स हैं, किचन के अप्लायंसेस हैं, उसके लिए जगह बनाई और थोड़े बहुत ग्लासेस और क्रॉकरी रखने के लिए। बाकी ये किचन का लुक है, वहाँ पे हमने एग्जॉस्ट भी लगाया है। और इसके बाद में यहाँ पे ना टाइल्स ऊपर लगेंगी, जो किचन का ये शेल्फ़ है इसके यहाँ पे दोनों साइड में। एंड वाटर फिल्टर लगेगा, स्लैब लगेगी किचन के इस पे शेल्फ़ पे। <laughs> तो ये सब अभी काम होना है। बाकी जो वैसे लुक बना है और काम कराया है वो आपने भी देख ही लिया। और ये इस तरह से हमने पार्टीशन यहाँ पे लगा दिए। नीचे जो है शू रैक है, ऊपर कुछ हम डेकोरेटिव आइटम्स रख सकते हैं। और ये एंट्रेंस के बिल्कुल सामने है ताकि कोई भी बाहर से आए या खड़ा हो, दरवाज़ा खुला हो, कुछ भी हो तो डायरेक्टली अंदर तक नज़र ना आए। बाद में मैंने जो है वहाँ पे लगवा दिया था एक जाली का दरवाज़ा, तो उससे भी थोड़ा फ़र्क पड़ा, बट रात के टाइम फिर अंदर नज़र आता था। बाकी अब ये लगाया है, इससे हंड्रेड परसेंट नहीं रुक रहा है क्योंकि साइड से फिर भी दिखता है, बट थोड़ा सा मतलब काम कर रहा है। और जो उसके पीछे आपने अभी देखा ब्लैक और वाइट माइका लगाया, तो वो मैंने मना किया था, उसके बावजूद भी कारपेंटर ने लगा दिया। तो अभी मैं सोच रहा हूँ कि उसके ऊपर वॉलपेपर लगाऊँ। और बाहर से जब देखते हैं तो ये इस तरह से नज़र आता है, बिल्कुल सामने नज़र नहीं आता, पर जब कोई ऊपर से नीचे आएगा या साइड से देखेगा तो फिर भी थोड़ा नज़र आएगा। तो इसको मैं थोड़ा बड़ा करवा सकता था या डोर या कुछ अंदर, बट उससे फिर और हौच पौच हो जाता।
तो हम किचन में वापस आ जाते हैं। इस तरह से मैंने ग्लैन की चिमनी लगाई, जो मैं अब रिकमेंड नहीं करूँगा। मैं कहूँगा इंस्टेड ऑफ जो ग्लास वाली होती है ना, तो उसकी जगह सिंपल जो चिमनी होती है स्टील वाली और फ्लैट वाली, वो लगवाओ और उसके आगे हुड बनवा लो, वो ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्लीन लगेगा। और ये हमारा यूटेंसिल्स और प्लेट्स वगैरह रखने के रैक बन गया है सिंक के पास में। अब ये मेरे रूम की वार्डरोब तैयार हो गई है। जैसे मैंने आपको कहा था ऊपर खाने वगैरह बनने हैं, तो वो भी बन गए। उसमें हमने हाइड्रोलिक वाला लगा दिया था कि इजी उसको ओपन या क्लोज़ किया जा सकता है, अदरवाइज़ क्या काफ़ी ऊपर है तो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है। और ये बाहर वाले रूम का लुक है। इन्होंने थोड़ा सा ऊपर माइका अलग कर दिया था, बट चलो काम चल जाएगा। उसमें छोटी अलमीरा है और ये हमारा बाथरूम था। और ये बाहर का मैंने आपको दिखाया ही था पहले। पेंट का थोड़ा बहुत काम बीच में रह गया है, वो हो रहा है। एंड साथ में बाकी चीज़ें, कलर हो गया और सारी जगह पे। और ये मेरे वाले बाथरूम का है। जो राइट साइड वाली वॉल है वो अभी भी थोड़ी डैम्प है, इस पर कलर नहीं हो पाया, ये दोबारा होगा। और ये मेरी वार्डरोब है। मैं तो बहुत बेसिक सा काम करवाया, मेरे को ज़्यादा फ्लैशी चीज़ें पसंद नहीं है। ये तो मैंने फिर भी लाइंस लगवा ली, मैं तो चाहूँ तो बिल्कुल ही वाइट सिंपल करवा लेता, बट सब कहने लगे नहीं इतना नहीं, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा लाइन बीच में लगाया। Thanks to Pinterest and all those people who share content over there. ये ऐसे मिरर भी लग गया है और नीचे बैठने की जगह भी बन गई है। आज जो है, आज काम हो रहा है सैनिटरी फिटिंग्स का, तो ये सारी चीज़ें आ गई हैं, वॉश बेसिन्स और उसके पेडिस्टल एंड सीट्स और जितने भी है चीज़ें, टैप्स वगैरह सब कुछ आ गया है। ये आपके सामने ये लग गया है और बाकी चीज़ें अभी लगेंगी। तो थ्री बाथरूम्स हैं इसमें, इस फ्लैट में, तो ये सारा उसका सामान आया है। एंड ये मेरे ब्रदर के फ्रेंड हैं राजपुरा में, तो वहाँ से सामान आया सारा। बट ज़रूरी नहीं है कि हर फ्रेंड अच्छा हो, उसने थोड़ा सा सब स्टैंडर्ड सामान दिया था, कह के कि ज़्यादा अच्छा है। बाकी जो सेरा वगैरह की फिटिंग्स है वो तो ठीक है, मगर जो टैप्स वगैरह है उसमें फ्रैंकली मैंने देखा है जितने भी हार्डवेयर वाले शॉप्स वाले हैं वो थोड़ा घपला, थोड़ा हेरा फेरी करते ही हैं। वो इसलिए होता है क्योंकि उनको मार्जिन्स ज़्यादा मिलते हैं, तो वो इतनी अच्छी क्वालिटी का सामान सेल करने के बजाय थोड़ा हल्का सामान भी कर लेते हैं। हमसे ही गलती हो गई कि हमने थोड़े से खुद भी पैसे बचाने के लिए बिल्कुल हाई क्वालिटी का सामान नहीं लगवाया, जो बाद में पता लगा और चेंज कराना <laughs> पड़ा। तो कुछ कुछ गलतियाँ हुई हैं, जैसे कि ये वाला टैप है, ये टूट गया, चलना बंद हो गया, तो इसको दोबारा कराया। और ये जो है ये लगा नहीं है अभी, वो वैसे रखा हुआ है, बाद में उसको ठीक करवाया। बाकी जो इस तरह की है ना पेडिस्टल वाली सिंक, वॉश बेसिन सॉरी, तो मैं रिकमेंड करूँगा ये आप मत लगवाओ, उसकी जगह वॉल माउंटेड वाली लगवाओ। बाद में ये इस तरह से स्ट्रेच आगे को करवा के लगवाया था शावर, और इस तरह से ही ठीक रहता है। वॉल से सीधा निकल रहा तो वो प्रॉपर नहीं है, इस तरह से करवाना चाहिए। अगर आपने अपने घर में भी काम कराना हो ना तो ऐसे ही करवाना। किचन में स्लैब्स लग गई हैं, ये से ग्रेनाइट हमने ड्यूल चूज़ किया है, एक साइड में दूसरे तरीके का है, एक साइड में वो ब्लैक टाइप का जो बेसिक वाला है हर जगह लगता है वो लगवाया है। और ये कुछ येलो से टाइप का कलर है जो मेन तरफ को लगवाया है। ये यहाँ पे भी हमने लगवा लिया ताकि ऊपर भी कोई भी चीज़ रखनी है तो वो गंदी ना लगे उससे स्लैब। और अब बाहर का पेंट होना शुरू हो गया है ताकि ये सारा सारा काम जो है वो कंप्लीट हो। मोस्टली लोगों ने जितने बिल्डर्स हैं उन्होंने बाहर टाइल्स लगवाई थी, तो मुझे उस टाइम पे पसंद नहीं थी तो मैंने पेंट ही कराया, क्योंकि मैंने बचपन से ऐसे ही घर देखे हैं आर्मी के। तो I wanted to achieve the same look over here also, but मुझे लगता है कि बाहर टाइल्स लगवा लेनी चाहिए थी क्योंकि वो ठीक रहती है। तो बाकी मुझे पसंद नहीं है वो चीज़, बट जैसे दूसरे लोगों ने करवाया था तो करवा लेना चाहिए था, सारा एक जैसा लगता। डैम्पनेस जो है, सीलन जो है वो आ रही है बिकॉज़ यहाँ पे मिट्टी जो है वो बहुत गीली है एंड ये खेत वाला एरिया था सारे आसपास, तो उसकी वजह से भी डैम्पनेस जो है वो आज तक है हमारे घर में। लगभग दो सवा दो साल हो गए हैं हमें यहाँ रहते हुए, बट वो अभी भी है। तो मुझे लगता नहीं है कि वो जाएगी जल्दी, बट हाँ पहले से तो कम हो गई है, पहले तो बहुत ज़्यादा थी। एंड बारिश वाले मौसम में तो ऑब्वियसली थोड़ी बढ़ी जाती है। ये किचन का लुक मैंने आपको भी दिखाया। बाकी एक वॉक थ्रू दोबारा से हम अंदर कर लेते हैं छोटा सा कि कहाँ पे क्या हुआ है, क्यों ये फाइनल पेंट हो गया कोट, मगर उसके बावजूद भी थोड़ी सी डैम्पनेस रह गई है। ये अब ठीक कर लिया है शावर, वो आपको मैं दिखा रहा था। हमने किचन के लिए कुछ ये वाली टाइल्स चूज़ की थी, इस तरह से स्क्वायर है और थ्री डी लुक टाइप का आप कह सकते हो। तो ये सारी हमने चूज़ करी थी। अगर मुझे आज काम कराना हो तो मैं वाइट प्लेन टाइल्स तो नहीं कहूँगा, तो मैं इसमें वो मार्बल लुक वाली जो होती है ना वो वाली लगवाऊँगा और बड़ी वाली टाइल्स वो लगवाना चाहूँगा। कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम जब भी घर वगैरह बनाया तो उसमें ध्यान रखेंगे या इसमें रेनोवेशन करवाई, जो अभी तो पॉसिबल नहीं है। अगर आगे फ्यूचर में कभी कराया तो देखा जाएगा, अभी फ़िलहाल यही रहने देंगे। अभी जो ये मशीन से ऐसे ग्राइंड करके किनारा टाइप जिसे कहते हैं ना वो बना रहे हैं, राउंड ऑफ कर रहे हैं आगे से ताकि चोट वगैरह ना लगे, थोड़ा स्मूथ फिनिश भी हो जाता है कंपैरेटिवली कि चोट ना लगे, बेसिक तो यही मतलब है। और दिखने में भी ऑब्वियस है अच्छा लगे, राउंडेड एजेस जो हैं वो थोड़े स्मूथ भी लगते हैं और अच्छे भी लगते हैं। अब काम तो सारा ख़त्म होने लग गया है, तो साथ में सफाई भी शुरू हो गई है। जितना भी पेंट वगैरह गिरा हुआ है अब उसको क्लीन कर रहे हैं ये, ताकि हम अंदर आके रह भी सकें। और ये पेंट कुछ रह गया होगा वो दोबारा शुरू कर दिया इन्होंने, तो जिसने सफाई करी है उसका काम बढ़ा दिया। <laughs> ये मैंने पहले ना स्लाइडिंग डोर लगवाया था क्योंकि यहाँ पे हमने मंदिर बनाया था, बट आज के टाइम में मैंने ये स्लाइडिंग डोर यहाँ से निकाल के और इसको जो नॉर्मल डोर्स होते हैं उस तरह से करवा लिए, बिकॉज़ टीवी और सब लगाने में मुश्किल हो रही थी क्योंकि वो थोड़ा सा साइड में था। और इस तरह से ये स्प्रे मशीन मैंने कहा कि लाओ डोर्स पे उससे ही करो, क्योंकि वो जिस तरह से कर रहे थे वो ठीक नहीं मुझे फील हो रहा था। बाकी इस वाली वॉल पे भी कलर करवा दिया ताकि इसका भी काम फिनिश हो। और ये बाथरूम जो है उसका लुक है। इस वीडियो में बेसिकली मैं आपको यही दिखाना चाह रहा था कि जो काम हमने करवाया था घर में शिफ्ट होने से पहले वो क्या-क्या था। तो आपने बेसिक सारी चीज़ें देख ली हैं, तो कुछ कुछ चीज़ें जो है वो मैं इस वीडियो में कवर नहीं कर रहा, जैसे कि <clears throat> बाहर ग्लास वगैरह लगा था विंडोज़ में वो, एंड अंदर कैसे सामान रखा, कहाँ क्या अरेंज किया, तो वो अभी नहीं मैं उसको मैं दिखा रहा इस वीडियो में, वो फ्यूचर में कभी देखेंगे अभी, लेकिन ये इसको मैं एंड यहीं करता हूँ। तो इस तरह से हमने कराया। मैं आपको दोबारा रिकमेंड करूँगा घर में कलर्स करवाओ, बट वाइट जो है उससे ग्रेस ज़्यादा आती है और साथ में आपका घर जो है बड़ा लगता है, ब्राइट लगता है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो पे कमेंट करें और लाइक भी ज़रूर करें। आपके सपोर्ट की मुझे और चैनल को बहुत सख्त ज़रूरत है। Thank you once again. Have a nice day. Take care.